Hi friend, this is Asif from Campus Law Center, Faculty of Law, University of Delhi. Today I would like to discuss landmark case of Law of Torts which is mentioned in our case mat. Case का नाम है Town Area Committee versus Prabhu Dayal. ये 1975 का केस है। तो चलिए अब इस केस के फैक्ट, इशू और जजमेंट पे आते हैं। इस केस में प्लेंटिफ जो है वो Town Area Committee के टेरिटरी के अंदर 16 शॉप को बनवाता है, लेकिन Town Area Committee जो है वो इस शॉप को डिमोलिश कर देती है, यह कह के कि ये जो कंस्ट्रक्शन है वो इलीगल कंस्ट्रक्शन है। तो प्लेंटिफ जो है वो कोर्ट में केस कर देता है। तो चलिए अब प्लेंटिफ के कंटेंशन को देखते हैं। प्लेंटिफ जो है वो कहता है कि इस डिमोलिशन की वजह से उसे एक हज़ार रुपये का लॉस हुआ है। प्लेंटिफ आगे कहता है कि उसे रिजनेबल टाइम नहीं मिला अपने कंस्ट्रक्शन को डिमोलिश करने के लिए। अगर उसे रिजनेबल टाइम मिला होता तो वो खुद इस कंस्ट्रक्शन को डिमोलिश कर देता और शॉप में जो सामान है उस सामान को निकाल देता, लेकिन Town Area Committee ने जो डिमोलिशन किया है उसकी वजह से शॉप में रखा हुआ सामान भी डिस्ट्रॉय हो गया, तो उसको बहुत ज़्यादा लॉस हुआ है। प्लेंटिफ आगे कहता है कि उसे शॉर्ट टाइम नोटिस मिला था, इसलिए ये जो एक्शन है Town Area Committee का वो मेलाफाइड है। और आगे कहता है कि at the time of demolition, यानी कि जब डिमोलिशन हो रहा था कंस्ट्रक्शन का, उस वक्त प्लेंटिफ जो है वो आउट ऑफ स्टेशन था। इसके जवाब में डिफेंडेंट यानी कि Town Area Committee का कंटेंशन होता है कि हमने नोटिस जो है वो सेवरल टाइम दिया है प्लेंटिफ को, कई बार हमने नोटिस दिया कि आपका कंस्ट्रक्शन जो है वो इलीगल है, लेकिन प्लेंटिफ ने कोई भी एक्शन नहीं लिया। और साथ ही डीएम का ये डायरेक्शन था कि इस कंस्ट्रक्शन यानी कि इलीगल कंस्ट्रक्शन के अगेंस्ट में नेसेसरी एक्शन लिया जाए, इसलिए हमने इस कंस्ट्रक्शन को डिमोलिश कर दिया। तो चलिए अब कोर्ट के ऑब्जर्वेशन और डिसीजन पे आते हैं। कोर्ट कहती है कि चूंकि कंस्ट्रक्शन इलीगल था तो इसको डिमोलिश करना तो ज़रूरी था ही। कोर्ट आगे कहती है कि प्लेंटिफ का जो डैमेज है वो डैनम सिन इंजूरिया के तहत है। देखिए डैनम सिन इंजूरिया क्या आता है वो जान लीजिए। डैनम सिन इंजूरिया ये कहता है कि अगर कोई डैमेज हुआ है लेकिन उस डैमेज की वजह से कोई भी लीगल राइट इन्फ्रिंज नहीं हुआ है, तो उस डैमेज को क्लेम करने के लिए आप कोर्ट ऑफ लॉ में नहीं जा सकते हैं, यानी कि उसके लिए आपको कंपनसेशन नहीं मिलेगा। कोर्ट आगे कहती है such damage does not give the sufferer any right to get compensation, यानी कि इस तरह का जो डैमेज है उससे सफरर को किसी भी प्रकार का कंपनसेशन का राइट नहीं मिलता है। और ये जो एक्शन था डिमोलिशन का वो गवर्नमेंट के लॉ के अकॉर्डिंग था, इसलिए ये डिमोलिशन बिल्कुल सही है। और चूंकि प्लेंटिफ जो है कोई भी लीगल इंजरी से सफ़र नहीं किया है, इसलिए उसको डैमेज भी नहीं मिलेगा, यानी कि प्लेंटिफ के पास कोई भी राइट नहीं है कंपनसेशन को लेने के लिए। तो फाइनली कोर्ट जो है प्लेंटिफ के कंटेंशन को रिजेक्ट कर देती है और Town Area Committee के कंटेंशन को एक्सेप्ट कर लेती है। तो इस केस के फैक्ट, इशू और जजमेंट यही है। आई होप कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आपको इस केस का Pdf चाहिए तो कमेंट बॉक्स में WhatsApp नंबर दिया गया है, आप मैसेज करके Pdf ले सकते हैं। Thank you so much.